मॉर्निंग बच्चों, क्या हाल है? सब सब ठीक है ना? तो स्वागत है हमारे YouTube channel AIMS Institute of Learning Patna में। आज हम फिर से एक नए क्वेश्चन के साथ आप सभी के सामने हाजिर हुए हैं। जैसा कि आप देखते आ रहे हैं कि हर एक दिन क्या हो रहा है, डेली एक एक वीडियो हम अपलोड कर रहे हैं और कुछ दिन बाद ऐसा भी हो सकता है कि जैसे एग्जाम नज़दीक आ रहा है तो हम लाइव क्लास भी लेके आएंगे। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा उस पर डील करेंगे, डिस्कस करेंगे और उसी तरह का रिलेटेड अगर आपको एग्जाम में भी पूछता है तो उसका भी अच्छे से सॉल्यूशन करेंगे। जैसे आप अगर वीडियो देख ले तो आप आसानी से एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं या लिख सकते हैं। तो क्वेश्चन किसका और एग्जाम किसका होने वाला है, तो कहता है कि एग्जाम बीपीएससी का होने वाला है। कौन सा? 67वीं बीपीएससी का, जो कि ऑप्शनल पेपर या मेंस पेपर आप बोल सकते हैं, जीएस वन टू और ऑप्शनल पेपर उनका होगा। अगर आपका ऑप्शनल पेपर क्या है, मैथमेटिक्स है, मैथमेटिक्स को आप as a optional paper consider किए हुए हैं तो आपके लिए ये वीडियो और साथ में हमारा यूट्यूब चैनल बहुत ही फायदा दे सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, है ना। तो पूछा हुआ क्वेश्चन ये किसका है, तो कहता है कि वेक्टर कैलकुलस का, वेक्टर एनालिसिस बोलिए या वेक्टर अलजेब्रा बोलिए, जनरली वेक्टर एनालिसिस ही रहता है, लेकिन ये जो क्वेश्चन है इंटीग्रल, डिफरेंशिएशन, डबल इंटीग्रेशन का ये सब करेगा, सरफेस इंटीग्रल, लाइन इंटीग्रल, तो उसको हम वेक्टर कैलकुलस ही कहते हैं। तो वेक्टर कैलकुलस का जो कि सेक्शन वन में आपसे पूछा जाता है, इसका वेटेज रहता है, हाफ क्वेश्चन पूछता है या कभी कभी ऐसा हो, जनरली हाफ ही रहता है, फुल तो बहुत कम रहता है, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का रहता है वेटेज, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन पूछा हुआ सिक्सटी थर्ड बीपीएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है कि दिखाओ कि ये लाइन इंटीग्रल जो है ना, जिनमें जो एफ है वो पाथ इंडिपेंडेंट है। मतलब पाथ इंडिपेंडेंट का मतलब होता है, अगर हम मोटे तौर पे समझे ऐसे नॉर्मली, तो सी पे ये डिपेंड नहीं करेगा आप सी कहाँ से कहाँ तक ले रहे, इनिशियल पॉइंट क्या आपका, फाइनल पॉइंट क्या, और किस वे में जा रहे हैं, पाथ पे जा रहे हैं, उस पे डिपेंड नहीं करेगा। कहता है कि पहले पाथ इंडिपेंडेंट दिखा दो, उसके बाद वैल्यू निकालो इस किसका, लाइन इंटीग्रल का। और जहां पे बोलता है इनिशियल पॉइंट ओरिजिन है जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो और फाइनल पॉइंट कोई टू कॉमा टू कॉमा टू है, इन दोनों के बीच में आप दोनों ए से बी के बीच में जो भी पाथ है उसी पाथ में आप इसको निकालें, लेकिन पाथ इंडिपेंडेंट। तो पाथ इंडिपेंडेंट से हम लोग क्या समझेंगे, एक बार फिर उसको देखते हैं। पाथ इंडिपेंडेंट कहता है कि मान लेते हैं यहाँ पे कोई एक पॉइंट है ए, क्या है zero comma zero comma zero, clear है। दूसरा पॉइंट हम कहीं ले लेते हैं यहाँ पे बी, जो कि दिया हुआ है टू कॉमा टू कॉमा टू, clear है। अब ए से बी जाने के लिए मेरे पास कितना रास्ता हो सकता है, कितना पाथ हो सकता है, तो बहुत सारा। कोई कहेगा कि सर हम ऐसे जाएंगे, बहुत बढ़िया। तो कोई कहेगा कि सर हम तो ऐसे भी तो जा सकते हैं बी में, हाँ जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो कोई कहेगा कि सर नहीं, इस तरह से नहीं जाएंगे, हम क्या जाएंगे, हम सीधे जाएंगे, सीधे मेरे लिए आसान होगा, तो भी जाओ। तुमको जो चाहे जिस भी वे में चाहे आसानी से पहुंचना, टारगेट है ए से बी तक जाना। और अगर फंक्शन पाथ इंडिपेंडेंट है तो तुम चाहो ऊपर से जाओ, ऐसे जाओ, नीचे से जाओ, या ऐसे करके जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता है, या ऐसे करके जाओ बी के पास, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फाइनल आंसर जो होगा तुम्हारा क्या होगा, सेम ही होगा। लेकिन अगर ये फंक्शन पाथ इंडिपेंडेंट मान लो नहीं होता है, तो अलग अलग वे के लिए, अलग अलग रास्ता के लिए ये जो लाइन इंटीग्रल का वैल्यू होगा वो क्या होगा, अलग अलग होगा।
ठीक है, अलग अलग होगा। क्लियर है? पाथ इंडिपेंडेंट समझ में आ गया। अब इसको मैथमेटिकली कैसे देखेंगे, तो मैथमेटिकली क्या कहता है पाथ इंडिपेंडेंट कि एक ऐसा फंक्शन ढूंढो, कैसा, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट। कैसा फंक्शन, यानी कि फंक्शन ऑफ थ्री वेरिएबल का होगा, यानी कि थ्री डायमेंशनल स्पेस से एक ऐसा स्केलर फंक्शन ढूंढो जिसका ग्रेडियंट अगर करें तो मेरा जो यहाँ पे वेक्टर वैल्यूड फंक्शन है वो आ जाए, यानी कि capital F vector valued equal to grad of scalar triple product. अगर ऐसा फंक्शन ढूंढ लेते हैं बच्चों हम, तो हम बाय मैथमेटिकली बोल सकते हैं इस फंक्शन को पाथ इंडिपेंडेंट। दैट इज आप दूसरे तरह से भी समझ सकते हैं कि एफ कंजर्वेटिव हो जाए, क्योंकि कंजर्वेटिव में कर्ल एफ जीरो होता है तो कर्ल कर्ल और ग्रेड फंक्शन क्या होगा वो भी जीरो। तो कुल मिला के बात यही हो गया कि एफ कंजर्वेटिव हो जाए, है कि नहीं। या आप दूसरे तरीके से बोल सकते हैं क्या कि इरोटेशनल हो जाए, सेम वही बात होता है। इरोटेशनल के केस में क्या होता है कि कर्ल एफ क्या हो जाए, जीरो वैल्यू दे दे, ठीक है। तो पाथ इंडिपेंडेंट का बाय डिफिनीशन चलेंगे, उससे पहले जो क्वेश्चन दिया हुआ उनको अच्छे से लिखते हैं, क्या क्या मांग रहा है उनको कंसीडर करते हैं, हेडलाइन देते हैं, फिर क्वेश्चन को बनाएंगे तो मेरे लिए क्लियर होगा कि मुझे करना क्या क्या है। ओके, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो दिया हुआ है उसको लिखते हैं। तो गिवन है क्या है बच्चों मेरा, कोई एक सी है, F dot D R. R क्या है, where r is the position vector in space of the point x y z. Clear? Okay, तो f क्या है यहाँ पे मेरा, वेयर वेयर f है मेरा two x comma two y comma four z, ये दिया हुआ है। दैट इज अगर हम f को लिखना चाहें, f को तो लिख सकते हैं two x i plus two y j और प्लस फोर जेड के। तो f डॉट डी आर कितना हो जाएगा, इसको भी देख लेते हैं एक बार। तो f डॉट डी आर कहता है कितना, f डॉट डी आर कहता है कि टू एक्स डी आर, तो डी आर कितना होता है x i y j z के, डी आर कितना हो जाता है, तो कहता है कि आर कितना होता है, तो आर होता है x i plus y j plus z k। तो अगर आर ये है तो डी आर कितना हो जाएगा बच्चों, तो डी एक्स आई कितना हो जाएगा डी आर, बस क्या करना डेरिवेटिव भी तो करना है सबको, तो ये हो जाएगा d x i plus d y j d z k। तो एफ डॉट डी आर कितना हो जाएगा यहां से, तो कहता है कि एफ डॉट डी आर तो हम आसानी से निकाल सकते हैं, कितना यहां से, तो एफ डॉट डी आर तो ये हो जाएगा two x d x two y d y और फोर जेड डी जेड। इनको निकाल के रख लिए, हो सकता है कि ये आगे मुझे काम में आए, है ना। अब क्या करते हैं, Now we have to show that, first of all we have to show that the function vector valued f is path independent. First of all लिख सकते हैं, first of all We have to show that कितना हो जाएगा, f is path vector valued function path independent, path independent. For this, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, there exist a कैसा स्केलर वैल्यूड फंक्शन, कैसा स्केलर वैल्यूड फंक्शन। मुझे एक स्केलर वैल्यूड फंक्शन चाहिए, लेकिन कैसा होगा स्केलर वैल्यूड में, तो कहता है कि function of x comma y comma z ऐसा चाहिए। कहां से, थ्री डायमेंशनल स्पेस से, सच that, such that definition है किसका, पाथ इंडिपेंडेंट का या इंडिपेंडेंट ऑफ पाथ से। कैपिटल एफ जो है ना वो क्या हो जाए, grade, grade of scalar valued function, grade of scalar valued function, that is, that is में लिखेंगे तो क्या होगा बच्चों, दैट is कहता है कि कैपिटल एफ ऐसा फंक्शन ढूंढो, ग्रेड मतलब डेल और एफ, एफ मतलब क्या है, function of x comma y comma z, del x comma y comma z. तो डेल क्या हो बताओ बच्चों, तो डेल को भी इधर दिखा देते हैं कि जो डेल होता है ना वो होता है इस तरह से, I del by del x plus I क्या है, unit vector along the direction x axis, ये डायरेक्शन देता है, और हो गया ये जे, जे हो गया डेल बाय डेल वाई और के हो गया डेल बाय डेल जेड। ये होता है मेरा डेल डिफरेंशियल ऑपरेटर, लेकिन कैसा, वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर है ना, डेल एफ। तो ऐसा एफ ढूंढना है तो ऐसा एफ ढूंढने का बहुत तरीका है। क्या करेंगे, हम मान लेंगे कि ये एग्जिस्ट करता है इसी तरह का, तो ये partial derivative del f by del x को हम कर देंगे यहाँ पे, आ, वो del f by del x i plus del f by del y j plus del f by del z के, उनको इक्वेट कर देंगे जो वेक्टर वैल्यूड फंक्शन है, वहां से एफ को एक्स के रिस्पेक्ट में, वाई के रिस्पेक्ट में, जेड के रिस्पेक्ट में पार्शियल इंटीग्रेट करेंगे और जो कॉमन एफ होगा वो हम लेके हम दिखा सकते हैं। ठीक है, वो हो गया तरीका कि ऐसा फंक्शन ढूंढ के लाओ। अभी हम क्या करते हैं, हम मान लेते हैं कि ऐसा फंक्शन मुझे मिल गया, लेट ऐसा फंक्शन, सिर्फ एक भी फंक्शन अगर ऐसा मिल जाए स्केलर ट्रिपल वैल्यूड फंक्शन में जो कि ग्रेड एफ करने पे कैपिटल एफ हो जाए, तो कैपिटल एफ जो मेरा है, जो वेक्टर वैल्यूड फंक्शन है, वो पाथ इंडिपेंडेंट हो गया, है ना। तो क्या मानते हैं, मानते हैं x square plus y square plus two z square. क्या लिए बच्चों, x square plus y square plus two z square. अब क्या करते हैं यहां से, तो ग्रेड एफ करो, ग्रेड एफ तो कहता है कि grad x square plus y square plus two z square कैसा होगा, तो कहता है पहले इसको जो है ना, ये देखो ग्रेड यहाँ पे, तो पहले जो फंक्शन है एफ उसको एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियली करते हैं, तो एक्स के रिस्पेक्ट में करोगे तो वाई जेड ट्रीट क्या होगा एज ए कांस्टेंट, तो एक्स स्क्वायर का हो गया टू एक्स, तो ये हो गया टू एक्स। अब आई है, आयोटा तो मल्टीप्लाई होगा क्या, आयोटा तो नहीं बोल सकते, यहाँ आई है unit vector along the direction किसमें, ये डायरेक्शन रिप्रेजेंट करता है along x axis. Plus same बात है, जब हम पार्शियली y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ओनली टू वाई एग्जिस्ट करेगा, y के साथ हो जाएगा यूनिट वेक्टर जे कैप, और प्लस अगर हम z के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये फोर जेड हो जाएगा, और z का कितना हो जाएगा, डायरेक्शन कितना है यहाँ पे के है। तो क्या मेरा ये वेक्टर वैल्यूड फंक्शन जो गिवन है वो ऐसा नहीं दिख रहा है? अगर दिख रहा है तो मुझे एक फंक्शन f मांग रहा था तो ये एक फंक्शन मुझे f मिल गया। एक फंक्शन मुझे मांग रहा था तो एक फंक्शन f मुझे ऐसा मिल गया जिसको ग्रेडियंट करने पर जो मेरा वेक्टर वैल्यूड फंक्शन दिया हुआ है क्वेश्चन में वो आता है। That means by definition of path independent f is a path independent. अगर पाथ इंडिपेंडेंट है तो ए से बी चाहे कोई भी पाथ में जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता है। पाथ चाहे हम कुछ भी करें, पाथ चाहे हम चाहे ऐसा भी ले ले कोई फर्क नहीं पड़ता है। इस तरह से भी अगर आ जाएंगे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो सबसे आसान मेरे लिए क्या होगा, जो स्ट्रेट लाइन है, जो यहाँ पे व्हाइट में दिए हुए है, व्हाइट एरो में स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन से क्या होगा, आसानी होगा ए ओरिजिन से टू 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 तक जाने में। हम क्या करेंगे, पैरामीट्रिक फॉर्म ले लेंगे स्ट्रेट लाइन का, तो एक्स का, वाई का, टी का, जेड का जो भी वैल्यू होगा उसको रख देंगे, कोरस्पॉन्डिंग टी का रेंज रख देंगे, और ये जो लाइन इंटीग्रल एक नॉर्मल नॉर्मल सिंगल इंटीग्रेशन में कन्वर्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एफ डॉट डी आर मेरा क्या देता है, तो एफ डॉट डी आर जो होता है वो मेरा क्या होता है, एक स्केलर ही तो रिजल्ट होता है ये वाला, है ना। अब ये क्या हो जाएगा, सारा का सारा कन्वर्ट होकर टी का फंक्शन बन जाएगा, जहां टी बोल देंगे पैरामीटर, तो एक सिंगल टी का इंटीग्रेशन बचेगा। सिंगल इंटीग्रेशन तो हम बस यूं ही निकाल लेंगे, वो तो सबको पता है कैसे होता है। क्लियर है? पाथ इंडिपेंडेंट यहां से हम बोल सकते हैं इंप्लाइज, यहाँ पे इंप्लाइज बोल सकते हैं जो एफ जो है ना दिया हुआ क्या, two x comma two y comma two z क्या है, is path independent, path independent कितना हो गया, ये मेरा पाथ इंडिपेंडेंट हो गया। पाथ इंडिपेंडेंट बनाने का दो बहुत तरीका, जो एफ डॉट डी आर है ना उसको हम सीधे क्या लिख देंगे, ग्रेड एफ कर देंगे, क्योंकि डी आर करेंगे डॉट डी आर करेंगे ना तो ये क्या हो जाएगा, ग्रेड एफ जो मेरा है वहां से जो फंक्शन हम निकाले हुए हैं फंक्शन स्केलर ट्रिपल वैल्यू, उसी में डायरेक्ट इंटीग्रेशन करके वैल्यू निकाल देंगे तो वो भी हो जाएगा। लेकिन उनसे अच्छा है कि चलो जैसा दिया हुआ है वहीं से करते हैं। बहुत सारा तरीका है, शॉर्ट ट्रिक भी कर सकते हैं इसका। अगर आपको पता चल गया कि एफ कंजर्वेटिव है या पाथ इंडिपेंडेंट है तो एफ को लिख सकते हैं ग्रेड एफ और उसको क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे, तो सीधे फंक्शन होगा, डायरेक्ट उसी में वैल्यू रख के सीधे हम निकाल लेंगे, वो हो गया शॉर्ट ट्रिक। अगर आप JAM का प्रिपरेशन कर रहे हैं या NET गेट का कर रहे हैं और आपको मल्टीपल चॉइस, मल्टीपल सिलेक्ट या न्यूमेरिकल आंसर टाइप बनाना है या ट्रू फॉल्स जैसा कुछ बनाना है, तब जाके आप शॉर्ट ट्रिक अपना सकते हैं, कॉन्सेप्ट ट्रिक मेथड यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या करेंगे हम, सब्जेक्टिव है तो इसको प्रॉपर वे में अच्छे से डिफाइन करके लिखेंगे, है ना, यहाँ पे हो गया। सो अब आगे बढ़ते हैं। The equation of the parametric equation of now, है ना, पाथ इंडिपेंडेंट दिखा दिए। Now the parametric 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 equation of line, line ही ले लेते हैं, सबसे आसान होगा, कोई भी पाथ से ले सकते हैं ना। Line passing through the Passing through the points, कौन सा, पहला मेरा ओरिजिन है एंड दूसरा क्या B, two comma two comma two, यही ना है यहाँ पे। पहला क्या है मेरा ओरिजिन है zero comma zero comma zero, दूसरा मेरा क्या है टू कॉमा टू कॉमा टू। कितना हो जाएगा, कितना लिखेंगे बच्चों, इज क्या कहता है, तो कहता है कि ये x minus zero by two minus zero बराबर y minus zero by two minus zero बराबर z minus zero by two minus zero equal to t। T क्या है, पैरामीटर, t क्या है पैरामीटर, तो इसका मतलब x बराबर two t, y equal to two t and z equal to two t। Where is t, तो कहता है कि t बीइंग क्या आ पैरामीटर, t पैरामीटर है। रेंज क्या होगा, तो एट रेंज क्या होगा, तो एट पहला क्या initial point x y z का, तो कहता है कि इनिशियल पॉइंट जीरो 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 है। इस केस में अगर t देखोगे बच्चों तो क्या हो गया जीरो। दूसरा एट टर्मिनल पॉइंट कितना है बच्चों, जिसको हम लोग बोलते हैं फाइनल पॉइंट, तो कहता है टू टू टू। इस केस में अगर t देखोगे तो कितना दे दिया टू। तो मेरा दोनों का दोनों निकल गया, पहला t का वैल्यू जीरो, दूसरा t का वैल्यू वन। इंटीग्रेशन का मेरा जो लिमिट है, अपर लिमिट और लोअर लिमिट, वो फाइंड हो गया। ओके, और क्या क्या करना है, निकालना है, तो कहता है कि और भी तो बहुत सारा है। सो सो जो मेरा c था, c निकल गया f डॉट डी आर। जो मेरा c था यही तो था, c क्या था, जो यह पाथ जो लिखे हुए हैं ना, ये पाथ यही है मेरा c। कौन सा, यही है जो पाथ लिखे हुए हैं, यही है मेरा c, c पाथ, ठीक है। हम ये लिए, आप कोई भी c ले सकते हैं, ये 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 जो मर्जी हो, लेकिन स्ट्रेट लाइन सीधा होता है ना, इसीलिए हम लोग वही ले लिए, आसान हुआ उसका पैरामीट्रिक फॉर्म भी करने में, ठीक है। तो ये कितना दे देगा यहाँ से, तो कहता है कि ये आप कर सकते हैं t का वैल्यू जीरो से लेकर टू तक। अब मेरा f डॉट डी आर कितना था, तो कहता है कि टू एक्स डी एक्स था, है ना। एक काम करते हैं, इसको अभी आ, इसको भी हटाते हैं यहाँ से। अभी क्या करते हैं, इसको सी ही रहने देते हैं, इसको करते हैं two x d x plus two y d y और प्लस आगे कितना था एफ डॉट डी आर का वैल्यू कहाँ गया, two x d x two y d y four z d z, कितना है फोर जेड डी जेड, तो हो गया ये फोर जेड डी जेड, ये हो गया। अब इनको हम कर देते हैं जीरो से लेकर टू, पैरामेट्रिक में टू, एक्स का value two t, d x का वैल्यू टू डी टी। जब x equal to two t है तो d x equal to two d t. हम यहाँ से आसानी से कर सकते हैं, चाहे हम यहाँ पे भी लिख सकते हैं। अगर ऐसा है तो मेरा क्या होगा, ऐसा है तो डी एक्स बराबर हो जाता है two d t, d y बराबर हो जाएगा टू, कितना हो जाएगा two d t, and and d z बराबर भी हो जाएगा टू डी टी। ये तो आसान है, डेरिवेटिव कर देंगे दोनों साइड में, काम खत्म।
यहाँ पे कितना हो गया टू, वाई के जगह कितना हो गया टू टी और डी वाई के जगह टू डी टी, ठीक है, प्लस फोर जेड के जगह टू टी और डी जेड के जगह टू डी टी। क्लियर है? यहाँ से भी मेरा फाइनल में कितना आ गया बच्चों, तो जीरो से two, two is to two is to two, eight, eight T D T plus eight T D T plus eight sixteen, sixteen T D T. Clear? कितना हो गया सिक्सटीन टी डी टी। इसका वैल्यू कितना हो गया जीरो से लेकर two, eight plus eight plus sixteen equal to thirty two T D T, thirty two D T. अब इनका वैल्यू तो हम आसानी से इधर लिख सकते हैं ना, कितना लिख सकते हैं, इंटीग्रेशन है मेरा एफ डॉट डी आर, तो थर्टी टू का कितना हो जाएगा टी स्क्वायर बाई टू यानी कि सिक्सटीन, तो हो गया यहाँ पे मेरा sixteen T square. Upper limit क्या है बच्चों मेरा टू, लोअर लिमिट क्या है जीरो, तो कैलकुलेशन करेंगे फाइनल में कितना हो गया, तो कहता है कि सिक्सटी फोर हो गया। कितना आ गया, तो कहता है सिक्सटी फोर। हेंस जो मेरा लाइन इंटीग्रल था एफ डॉट डी आर वो मेरा फाइनल में सिक्सटी फोर आंसर आ गया, सिक्सटी फोर, यही मेरा हो जाएगा आंसर। तो बेनिफिट देखे पाथ पाथ इंडिपेंडेंट का क्या बेनिफिट मिला, कोई भी पाथ जाएंगे क्या बेनिफिट मिला, कोई भी पाथ जाएंगे, अगर कोई भी पाथ जाएंगे इसका मतलब सबसे आसान हमको क्या दिखा इंटीग्रेशन करने के लिए, यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन में भी हम क्या किए पैरामेट्रिक फॉर्म कर दिया, एक बार पैरामेट्रिक फॉर्म कर दिए, जो वेक्टर वैल्यूड फंक्शन है वो एक सिंगल किसमें इंटीग्रेशन में कन्वर्ट हो जाता है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो का सॉल्यूशन आपको अच्छा लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा है तो पूरा वीडियो देखें, वीडियो को स्किप ना करें। ये बात हम स्टार्टिंग में भी बोलते हैं स्टार्ट होने से पहले कि वीडियो स्किप ना करें, पूरा देखें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को, है ना, ताकि इस तरह के वीडियो आपको जो हम अपलोड करते हैं उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहे, है कि नहीं। चलिए ठीक है, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए।